जय हिंद फ्रेंड, Job Search YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक आर्मी सेंटर ग्रुप सी की भर्ती, जो कि Joining लेटर जिसके जो भी ये वेटिंग वाले कैंडिडेट थे उनके लेटिंग जो Joining लेटर रिसीव्ड हो चुके हैं। तो कैंडिडेट के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि किस सेंटर के Joining लेटर आपके आने वाले आए हैं और, और किस और कितनी पोस्ट के Joining लेटर आपके आ सकते हैं। बाकी के बहुत सारे सेंटर्स के Joining लेटर अभी क्लियर होने स्टार्ट हो चुके हैं। जो भी Waiting लिस्ट वाले कैंडिडेट थे उनको बुलाना स्टार्ट कर दिया गया है। उसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में लेने वाले हैं। जब आपके पास अचानक से कोई कॉल आता है या लेटर आता है तो उसकी खुशी जो होती है वो सबसे बड़ी खुशी होती है। जो आपकी जितनी बड़ी खुशी जब तक आपकी भर्ती कंप्लीट होकर आपको Joining मिलता है वो खुशी भी ज़्यादा नहीं होती जब आपको अचानक से कोई Joining लेटर या कॉल आके आपको बताता है कि आपका सिलेक्शन हो चुका है। तो इसकी जानकारी अभी चेक करेंगे। स्क्रीन पे आप ये Joining लेटर देख सकते हैं, जो कि कॉलेज ऑफ मिलिट्री CME की तरफ से, पुणे की तरफ से Joining लेटर आपका जारी हुआ है। पहले कैंडिडेट को कॉल किया गया, उसके माध्यम से बताया गया कि आपका सिलेक्शन हो चुका है, जो कि Waiting लिस्ट में दो नंबर पे ये कैंडिडेट थे जिनका आपका दस पोस्ट में आपकी टोटल थी, उसमें से भी दो नंबर पे इनका सिलेक्शन हो चुका है। मतलब दो कैंडिडेट दस में से भी दो कैंडिडेट जा छोड़ चुके हैं, जिनका आपका यहाँ पे दो नंबर वाले कैंडिडेट का यहाँ पे सिलेक्शन हो चुका है। तीन अक्टूबर को ये लेटर जारी किया गया है, जो कि राजस्थान के हमारे अच्छे खासे दोस्त हैं, जो कि हमारे से जुड़े हुए थे काफ़ी मतलब महीनों से। तो कैंडिडेट ने जो भी आपको इतनी बड़ी खुशी जो भी आपकी सुनाई, तो मेरा भी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। जैसे मैं आपको उनकी चैटिंग भी पढ़ाने वाला हूँ, जो कि कैंडिडेट राजस्थान के रहने वाले हैं, जिनका सिलेक्शन हुआ है, जो कि काफ़ी महीनों से मेरे जो कैंडिडेट हैं जुड़े हुए थे, जो कि आपके पूरी गाइडेंस के रूप में आप जो भी मिला इनको पूरी जानकारी दी गई। लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए इनका सिलेक्शन हुआ है, जो कि बहुत ही शानदार पोस्ट, ऑफिशियल पोस्ट आपकी रहती है। तभी मैं आपको कैंडिडेट को बोलता हूं, यदि आपकी टाइपिंग अच्छी है और आप टाइपिंग क्लियर कर सकते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आपके ज़्यादा मार्क्स हों, उसमें कम मार्क्स में भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। इनका छियालीस में, हंड्रेड में से छियालीस में इनका सिलेक्शन हुआ है, जिसके लेकिन आपकी टाइपिंग है इनके उन्होंने कंप्लीट की, आपकी क्लियर कर दी थी, जिसके वजह से इनका सिलेक्शन हुआ है। ये भर्ती आपकी फरवरी दो हज़ार तेईस में आउट की गई थी, जिसमें एक सौ उन्नीस पदों पर यह वैकेंसी टोटल रखी गई थी। इसकी भी जानकारी लेंगे कि किस पोस्ट पे आपका सिलेक्शन आपका रखा गया है, किस पोस्ट पे आपके और बचे हैं, इसी सभी जानकारी आगे लेने वाले हैं। इसमें आप देख सकते हैं इनका चौदह मई और एक जून का जो प्रैक्टिकल टेस्ट रखा गया था, जिनके अदर ओबीसी के कैंडिडेट हैं, लेकिन इनका सिलेक्शन अनरिजर्व्ड कैटेगरी मतलब अदर कैटेगरी में इनका सिलेक्शन हुआ है। आपका college of military engineering service जो सीएमई पुणे की तरफ से भर्ती निकाली गई थी, उनके लिए इनका सिलेक्शन हुआ है, जिसका आपका लेवल टू की ये वैकेंसीज रहने वाली है। इनका Joining लेटर रिसीव्ड हो चुका है। ये आपकी परमानेंट वैकेंसीज हैं, लेकिन टेम्परेरी बेसिस से आपको इसलिए लिखा जाता है कि दो साल का प्रोविजन पीरियड खत्म होने के बाद में ही आपका कंप्लीट ये टेम्परेरी बेसिस खत्म होता है।
इसमें आप देखते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट की भर्ती जो रूल उन्नीस के तहत आपका सिलेक्शन हुआ है, कहीं भी आपको इसमें ऑल इंडिया में भेजा जा सकता है और एक से ज़्यादा स्पॉन्सर आपका मतलब एक से ज़्यादा शादी की हुई नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपको इसमें आप ज्वाइन नहीं कर सकते। इसके बाद में आप ये कंप्लीट देख सकते हैं, जो भी आप इमीडिएट इफेक्ट का दिया गया है, जो कि आपका कंप्लीट जल्द से जल्द उनको Joining करने के लिए दिया गया है, तारीख इनका दिया गया है, उसमें भी चेक करेंगे जो कैंडिडेट ने बताई है। इसमें सभी डॉक्यूमेंट ओरिजिनल है, वो कंप्लीट आपको लेके जाने हैं, जितने भी एजुकेशन सर्टिफिकेट हो चाहे मेडिकल हो, वो सभी डॉक्यूमेंट आपको बनवाकर जल्द से जल्द यहाँ पे लेकर जाने हैं। इनका दो साल का प्रोविज़न पीरियड रहता है, जैसे प्रोविज़न पीरियड हर भर्ती में या हर डिपार्टमेंट में रहता है। दो साल के प्रोविज़न पीरियड में आपको देखा जाता है कि किस प्रकार से आप काम करते हैं और किस प्रकार से आप काम करने का तरीका और आपके किसी भी के साथ आपका बोलचाल व्यवहार कैसा रहता है वो आपसे देखा जाता है। यदि प्रोविज़न पीरियड में आप कोई गलती करते हैं या सीनियर अधिकारी की नहीं सुनते हैं, काम नहीं करते हैं, तो प्रोविज़न पीरियड आपका बढ़ा दिया जाता है। और प्रोविज़न पीरियड में बढ़ाते बढ़ाते ऐसा भी हो सकता है यदि आप कोई गलती करते रहें और आप सही तरीके से नौकरी नहीं करें, सीनियर अधिकारी की नहीं सुनेंगे, तो आपको निकाला भी जा सकता है, लेकिन ऐसी गलती आप नहीं करेंगे मुझे लगता है। अभी हम आपको दिखा दूं कि जो कि कैंडिडेट ने बताया कि जितनी बड़ी खुशी उनको हुई है उससे ज़्यादा बड़ी खुशी मुझे भी हुई है, जो कैंडिडेट का जिनका सिलेक्शन हुआ है जिस प्रकार से Waiting list में। ये आप देख सकते हैं कैंडिडेट काफ़ी महीनों से सालों से मुझे जुड़े हुए हैं। मतलब आप बोल सकते हैं कि जैसे कि आपकी जो भर्ती स्टार्ट हुई थी आपकी सीएमई की, तब से ये कैंडिडेट मेरे से जुड़े हुए हैं। काफ़ी गाइडेंस उन्होंने लिया मुझसे और काफ़ी कॉल लेटर मेरे साथ सेंड की, एक सभी जानकारी मुझे दी, तो उनके लिए भी उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और बाकी की इन्होंने जो आपकी जो जानकारी दी है आप ये खुद भी देख सकेंगे कि उन्होंने क्या बताया है कि आपका मेरा योगदान कितना रहा है। ये आप देख सकते हैं आठ अक्टूबर को उन्होंने मैसेज किया कि मेरे पास सीएमई से जो भी पूना कॉलेज है वहाँ से आर्मी की, उसमें आपका Waiting list में नौ नंबर पे आप था जो इनका सिलेक्शन है। मैंने कौन उन्होंने thanks भेजा और एट लास्ट ही उन्होंने सिलेक्शन हो ही गया। बहुत सारी भर्तियां उन्होंने देखी हैं जिन्होंने बताया कि काफ़ी मैंने भर्तियां देख चुका हूं, मैंने पहले से भी बातें होती थी इनके जो भी कैंडिडेट है मैंने उनके उज्जवल भविष्य की कामना के लिए आपका मैसेज दिया है। बाकी की इन्होंने आप देख सकते हैं ये आपका बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद करते हैं कि जो इनमें सिलेक्शन का बहुत बड़ा योगदान रहा है। बस मैं इतना ही चाहता हूँ कैंडिडेट से, उससे ज़्यादा कुछ भी नहीं चाहता हूँ कि बस इतने जो सोच के जो मेरे साथ आपके जो कैंडिडेट जुड़े हुए हैं जिनका आपका सिलेक्शन होता है तो मुझे बड़ी खुशी होती है। जो भी कैंडिडेट हैं इस प्रकार से आप जो भी मैसेज करते हैं तो आप भी यदि कैंडिडेट किसी भी का कैंडिडेट मेरे साथ जुड़े हुए हैं, सिलेक्शन होता है तो प्लीज़ आप ज़रूर शेयर किए। हर चार जो भी खुशी है वो सभी के साथ शेयर करें, जिससे आपका भी खुशी बढ़ेगी और जो भी कैंडिडेट है मुझे भी खुशी होगी कि शायद मैं कुछ अच्छा कर रहा हूँ। जो भी कैंडिडेट है, जो भी सिलेक्शन जिन कैंडिडेट का हो रहा है और वो मुझे धन्यवाद देते हैं या मेरा बड़ा योगदान बताते हैं, तो मुझे इस चैनल के लिए जो कर रहा हूँ उस चैनल के लिए बड़ा मुझे खुशी होती है कि मैं शायद और भी आगे कैंडिडेट के लिए कुछ अच्छा कर सकता हूँ। तो जो भी कैंडिडेट है अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि लिस्ट में किस प्रकार से इनका नंबर।
स्क्रीन पे आप ये रिजल्ट देख सकते हैं, क्योंकि सीएमई ने बहुत ही अच्छे तरीके से रिजल्ट जारी किया गया था, जिसमें आपकी सभी कैंडिडेट के list and waiting list complete ये जारी की गई थी। जब ये रिजल्ट जारी हुआ था तभी मैं कैंडिडेट को बताया था कि बहुत सारे और कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा जो कि Waiting list में है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जहाँ पे बहुत सारी जगह पे उनका सिलेक्शन हो जाता है और इसी वजह से आपका सिलेक्शन दोबारा जो Waiting list वाले हैं उन कैंडिडेट का सिलेक्शन होना स्टार्ट हो जाता है। तो अभी बहुत सारे और कैंडिडेट का सिलेक्शन इसमें हुआ है और उनके Joining लेटर अभी पहुंचना स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें आप देख सकते हैं ये आपकी टोटल बहुत ही अच्छी पोस्ट 110 से कम पोस्ट आपकी ज़्यादा ये आउट की गई थी, जिसमें आपकी अकाउंटेंट की थी, इसके बाद में आपके मैकेनिक की थी, आपके इस प्रकार से बाइंडर की थी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि मैंने आपको Joining लेटर अभी दिखाया है, ये आपका है लोअर डिवीजन क्लर्क का, जिसमें आपका कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। टोटल 10 कैंडिडेट थे, इसमें से भी दो कैंडिडेट वहाँ पे छोड़कर चले गए हैं और जिसमें से भी दो कैंडिडेट आपके छोड़ के चले गए, जिसकी वजह से दूसरे कैंडिडेट जो है उनका सिलेक्शन हुआ है। तो एक ये बड़ी थी, बहुत ही बड़ी किस्मत होती है जिसमें 10 कैंडिडेट में से, से आपका सिलेक्शन वाले दो कैंडिडेट छोड़ के जाना बड़ी बात होती है। इनका कैंडिडेट का जहाँ सिलेक्शन हुआ है। इसी प्रकार से बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जिन्होंने छोड़ा होगा और एमटीएस में सबसे ज़्यादा पोस्ट थी 40 पोस्ट, उसमें से करीबन आपके जैसे 4 से 5 पोस्ट ऐसे आराम से होंगी जो कैंडिडेट ने छोड़ दी होगी और बाकी की जो भी Waiting list वाले कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ होगा। ये आप देख सकते हैं Waiting list आपकी यहाँ पे जारी की गई थी, जिसमें बाकायदा आपके नंबर के साथ आपका कितने मार्क्स आपको प्राप्त हुए हैं और आपका Waiting list में कितने नंबर पे आपका नाम है वो सभी आपको दिए गए था। तो ये कैंडिडेट के लिए बहुत ही बड़ी अच्छी बात थी कि ये कैंडिडेट अपनी ट्रांसपेरेंसी इसमें आपकी रखी गई थी, जिससे आपकी अपनी जानकारी चेक करते रहे। और इसमें आप देख सकते हैं ये 2 नंबर पे आपके जो कैंडिडेट है इनका सिलेक्शन हुआ है, जिसने आपको मैंने कंप्लीट जानकारी आपको दिखाई है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे आपके बहुत सारे और कैंडिडेट का भी ये सिलेक्शन इसमें देखने को मिलने वाला है और बहुत सारे कैंडिडेट को मिल भी चुका है, क्योंकि जो वेटिंग वाले एक नंबर के जो कैंडिडेट थे उनको पहले बुला लिया था, इसके बाद में सेकंड वाले कैंडिडेट को यहाँ पे बुलाया है। तो ये आप देख सकते हैं सारी लिस्ट आपकी बहुत बड़ी लिस्ट है, इसमें से आपके बहुत सारे कैंडिडेट देखने को मिलने वाले हैं और भी बहुत सारे कैंडिडेट एक साल तक ये वैलिड रहती है। इसमें आप जैसे एमटीएस के 3 से 4 कैंडिडेट का आराम से ऊपर वाले कैंडिडेट का सिलेक्शन इसमें 100% हो जाएगा। बहुत ही कम मार्क्स पे यहाँ पे सिलेक्शन हुआ था, बहुत ही कम जो कैंडिडेट थे वहाँ पे एग्जाम में बुलाए थे उनके में भी बहुत कम कैंडिडेट वहाँ पे पहुँचे थे। तो ऐसी भर्तियों को आपको ज़रूर देखना चाहिए और जिसने भी इस भर्ती में आपको एग्ज़ाम दिया है तो उन कैंडिडेट के लिए बहुत ही शानदार मौका है। यदि आप Waiting list में 1 या 2 नंबर पर रहते हैं या 5 नंबर तक आपके एमटीएस में है तो भी आपका सिलेक्शन यहाँ पे होने के चांसेज रहेंगे एक साल तक।
क्योंकि एक साल तक आपकी Waiting list क्लियर आपके जो भी है आपका जो, जो भी क्लियर होती रहती है, जिस प्रकार से कैंडिडेट छोड़ते जाते हैं या आप जो कैंडिडेट ज्वाइन नहीं करते हैं इसकी वजह से। और ऐसे ही जैसे कि मैं आपको बता दूं कि आपको एसी सेंटर में भी जो लेबर की पिछली बार की भर्ती थी 2022 की, उसके भी Waiting list आपकी आना स्टार्ट हो चुकी है, जिसमें बहुत सारे कैंडिडेट के अभी जालंधर कैंट के अभी लेबर के कैंडिडेट का आपका Joining लेटर आया, जो कि आज ही मुझे मैसेज किया था, जिन कैंडिडेट का पहले से ही एफएडी में सिलेक्शन हो चुका है और वो एफएडी में ज्वाइन कर रखा है, लेकिन एफएडी की भर्ती छोड़कर यहाँ पे आपका जालंधर कैंट में वो अभी ज्वाइन करेंगे, जो कि लेबर भर्ती जो पिछली बार की भर्ती थी उसमें आपका कैंडिडेट का Waiting list में सिलेक्शन हुआ है। तो ऐसे ही आपके एसी सेंटर की भी बहुत बड़ी भर्तियाँ निकली हैं, उनकी भी Waiting list आने स्टार्ट हो चुकी हैं, जो कि जल्दी सभी की जो भी आपकी सेंटर है उनमें जैसे कि वैकेंसीज खाली हो चुकी हैं या कैंडिडेट ने जिन्होंने छोड़ दिया है, एक, एक पोस्ट पे बहुत सारी जगह कैंडिडेट का सिलेक्शन हो जाता है, इस वजह से एक ही पोस्ट वो ज्वाइन कर पाता है। तो यदि एफएडी की भर्ती छोड़ते हैं तो एफएडी में किसी कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा, या जैसे एसी सेंटर में किसी ने छोड़ी है तो एसी सेंटर में किसी कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा। तो इसी प्रकार से ये Waiting लिस्टें हैं, एक साल तक वेटिंग रहती हैं और ये जिस प्रकार से कैंडिडेट को खुशी मिलती है, ये सबसे बड़ी खुशी होती है जब आप यदि किसी भर्ती का आपका आशा भी नहीं रहती है कि Joining किसी भर्ती का आपका आ भी सकता है। मेरा भी इसी प्रकार से सिलेक्शन हुआ था, मैं भी वेटिंग में था और आपका जैसे ही ये अचानक से कॉल लेटर आया, Joining लेटर घर पे पहुंचा तो खुशी का ठिकाना नहीं रहा था। ऐसा ही आप भी हो सकता है, आपके साथ भी हो सकता है, क्योंकि बहुत सारी यूनिट ऐसी हैं जो कि Waiting list शो नहीं करती हैं और उनका Joining लेटर डायरेक्ट आपके घर पे पहुंचता है। जैसे कि इसमें तो आपके Joining लेटर जो लिस्ट है वो शो की हुई है, इसलिए आपको थोड़ा फिर भी ऐसे था कि हो सकता है आपका सिलेक्शन हो जाए, लेकिन किसी किसी यूनिट में जो भी लिस्ट शो ही नहीं की जाती है, वहाँ पे सबसे बड़ी खुशी होती है जब आपके पास डायरेक्ट Joining लेटर आपके घर पे पहुँचता है। तो जो भी कैंडिडेट हैं इसी प्रकार से आपके सिलेक्शन प्रोसेस होते रहेंगे और जो भी कैंडिडेट जैसे भर्ती छोड़ते जाएंगे, जैसे नौकरी छोड़ते जाएंगे, दूसरे एक साल तक के जो भी कैंडिडेट हैं उनका सिलेक्शन होता रहेगा। यदि आप अपनी कहीं पे आपकी सिलेक्शन या आपका नहीं हुआ है तो आप ज़रूर आरटीआई के माध्यम से अपना Waiting list ज़रूर पूछें। यदि आपकी लिस्ट जारी नहीं की जाती है, आरटीआई में के माध्यम से आपको Waiting list के पूछने के लिए ऑफलाइन अपना एक अप्लीकेशन लिखिए और इसमें पूरा कंप्लीट जानकारी जानकारी ले सकते हैं, जैसे Waiting list कितनी है, जैसे मार्क्स कितने प्राप्त हुए, मेरा जो भी स्थान है, जो भी मेरिट में वो कितने नंबर पे है, ऐसी जानकारी आपको आरटीआई के माध्यम से एक एप्लीकेशन के लेकर और जो भी पोस्टल ऑर्डर लगता है दस रुपये का वो लगाकर आपको ऑफलाइन आपकी आरटीआई लगाकर आपकी जानकारी लेनी चाहिए, जिससे आपको पता रहे कि आपकी Waiting list कितनी है, जिससे आपका सिलेक्शन होने में कितना चांस बन सकता है। ये चीज़ें ज़रूरी हैं जो भी आपको करनी चाहिए। इससे संबंधित अदर किसी कैंडिडेट की कोई क्यूरी है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।